हिंदी सिनेमा में अपनी एक अलग पहचान बनाने वाले सतीश कौशिक का जन्म 13 अप्रैल 1956 को महेंद्रगढ़, हरियाणा राज्य में हुआ था। बात करें उनकी शिक्षा की तो उन्होंने 1972 में दिल्ली के किरोरीमल कॉलेज विश्वविद्यालय से स्नातक किया। यही नहीं, वह राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय और भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के पूर्व छात्र थे। अपने ड्रामा किरदार के लिए प्रसिद्ध सतीश कौशिक ने अपने फिल्म करियर की शुरुआत साल उन्नीस में मासूम फिल्म में एक अभिनेता के रूप में की, जिसके बाद उनके परफॉर्मेंस को देखते हुए आगे भी कई फिल्मों में काम मिला। उन्होंने अपने शुरुआती फिल्मों में जैसे जलवा, मोहब्बत, वो सात दिन और सागर जैसी कई फिल्मों में काम किया। लेकिन सतीश कौशिक ने अपनी असली पहचान तब हासिल की जब साल उन्नीस सौ सत्तासी में उन्होंने मिस्टर इंडिया में महत्वपूर्ण किरदार प्ले किया। खास बात तो यह थी, सतीश कौशिक ने इसी फिल्म से उन्होंने बतौर फिल्म निर्माता के रूप में काम किया। इसके बाद उन्होंने उन्नीस में राम लखन 1990 की ब्लॉकबस्टर फिल्म स्वर्ग में काम किया। इसके बाद सतीश कौशिक ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और साजन चले ससुराल, मिस्टर एंड मिसेज खिलाड़ी, बड़े मियां छोटे मियां, परदेसी बाबू, गॉड तुस्सी ग्रेट हो जैसे कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया। उन्होंने बेहद कम समय में हिंदी सिनेमा में अपना नाम बनाया और कामयाब हुए। फिल्म इंडस्ट्री के चुनिंदा नामों में से एक सतीश कौशिक जी का दिल का दौरा पड़ने के कारण 9 मार्च 2023 को गुड़गांव में छियासठ वर्ष की आयु में निधन हो गया।